सो हे गाइस, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हैं और उसके लिए आप दिल्ली जाना सोच रहे हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि Drishti coaching ki fees कितनी है या दिल्ली में मुखर्जी नगर में रहने वालों का खर्चा कितना आ जाता है मंथली, तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बट उससे पहले मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ, इग्नोर दिस बैकग्राउंड, बिकॉज यहाँ पे आपको पता है मैं दिल्ली आई हूँ और यहाँ पे कोई मेरा सेटअप नहीं है, तो इग्नोर करना इस बैकग्राउंड को। एंड यहाँ पे मैं बाहर आके वीडियो बना रही हूँ। सो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम आज के वीडियो में क्या क्या बात करेंगे तो वो ध्यान दो। पहले सबसे पहले हम बात करेंगे Drishti coaching ki fees कितनी है और उसमें क्या क्या फैसिलिटी दी जाती है, उसमें कौन कौन सा सब्जेक्ट कवर करवाया जाता है, क्या क्या करवाया जाता है। फिर हम बात करेंगे वहाँ पे रहने के रूम की, उसका खर्चा कितना आ जाता है, बिल वगैरह टोटली खर्चा कितना आ जाता है अगर आप जाने की सोच रहे हो तो। तो वीडियो फुल देखना। सो फ्रेंड्स, पहले मैं बात करती हूँ कि Drishti coaching ki fees कितनी है। तो फ्रेंड्स मांगी गई थी एक लाख पैंतालीस हज़ार। सो ये ज़्यादा नहीं है बिकॉज़ उसकी फैसिलिटी देख के। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा था अगर आप एक साथ अगर उसको जमा करवा देंगे तो एक लाख पैंतीस हज़ार दे देना, बट अगर आप ऐसे किस्तों में जमा करवाएंगे तो एक लाख पैंतालीस हज़ार, तो दस हज़ार का इसमें थोड़ी छूट थी। बट फ्रेंड्स अगर आपको किस्तों में करवाना था तो भी वो उन्होंने कहा था दो महीने या तीन महीनों में करवा देना, तीन महीने से ऊपर नहीं, इन दिनों में ही करवाना है, तो कोई साड़ नहीं है, एक साथ ही करवा देना, दो महीने की क्या छूट देना, कम से कम हमारे दस हज़ार तो बच जाएंगे ना। और फिर अब बात करते हैं फैसिलिटी की कि वहाँ पर क्या क्या फैसिलिटी दी जा रही थी। तो मैंने लिखा था वो, तो वहाँ पे जा रहे थे मॉक टेस्ट, हर दो या तीन दिन छोड़ के वो मॉक टेस्ट लेंगे, हर दिन आंसर राइटिंग करवाएंगे आपसे। और जो वो फीस है ना एक लाख पैंतीस हज़ार में, उसी में आपको जितनी भी बुक है यूपीएससी की वो अपनी आप दृष्टि की ही देंगे, लेकिन वो अपनी ही सारी बुक्स आपको प्रोवाइड कराएंगे, अपने सारे नोट्स आपको प्रोवाइड कराएंगे, आपको अपनी मंथली मैगज़ीन देंगे हर महीने, आपको करंट अफेयर करवाएंगे, वो उसी टोटल फीस में आ चुका है सब कुछ। तो उसके लिए आपको प्री की भी तैयारी करवाएंगे, मेंस की भी तैयारी करवाएंगे और इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें, ये सब कुछ उसमें आ चुका है टोटली आल। हर संडे को, हर संडे को आपका टेस्ट लेंगे कि आपने कितना इम्प्रूव किया है, आपने कितना पढ़ा है। सो आपका जो ऐसे टेस्ट लेंगे, इससे आपकी एक फ़ायदा होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आप कितनी मेहनत कर रहे हो, आप कितने पानी में हो। सो ये सारा आप अब आप खुद देख लो, एक लाख पैंतीस हज़ार फीस में इतनी सारी फैसिलिटी, वो भी आईएएस की तैयारी करवा रहे हैं और इतना सारा गाइडलाइंस दे रहे हैं, तो आप ये खुद डिसाइड कर लो। ये फ़ीस मुझे ऐसा सब देख के मुझे ज़्यादा नहीं लगी। एंड वहाँ पे देखना कितनी फैसिलिटी है, वहाँ पे बिल्कुल भी शोर नहीं होता है और उनका जो बोर्ड था वो एंड्रॉयड बोर्ड था, उसमें पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा था फ्रेंड्स। और एंड ये बात हो गई हमारी सारी फैसिलिटी की।
अब बात करते हैं वहाँ के रहने के खर्चे की, रूम की और सभी जितना भी खर्चा आता है हमारा टोटली। देखो वो आप पे डिसाइड करता है कि आप कितना खर्चा करते हो, खाने में, बिजली में, इस सब करके ना आप कितना खर्चा करते हो। लेकिन रूम, रूम अगर आप सबसे बेस्ट लोगे तो आपको पाँच हज़ार से आठ हज़ार के बीच में मिलेगा। अगर आप थोड़ी सा मतलब कि डल वगैरह ऐसे ज़्यादा अच्छा नहीं लोगे, बस काम चलाओ लोगे, तो आपको ठीक ठाक रुपए में मिल जाएगा। बट मैंने जहाँ पे रूम ट्राई किया था उसने आठ हज़ार मांगे थे, एक था सात हज़ार का। तो फ्रेंड्स वो सबसे अच्छा था because वहाँ पे कोई वॉइस नहीं आती थी और ओनली वहाँ पे UPSC aspirant ही रहते थे फ्रेंड्स। बाकी वहाँ पे हरियाणा वाले बच्चों को भी नहीं रहने दिया जाता था, वो अंकल बहुत स्ट्रिक्ट थे, तो उन्होंने आठ हज़ार मांगा था। उसमें क्या क्या था, पानी उन्हीं का ही प्राइवेट किया गया था एंड बिजली का खर्चा आप जितना खर्च करोगे उतना आपको बिल भरना पड़ेगा, बिजली का खर्चा आपको ही भरना पड़ेगा। अगर आप खाना मनवाएंगे तो वहाँ के वहाँ पर बावर्ची था, उसको भी आपको ही रुपए देने पड़ेंगे। सो ये सब भी आपका खर्चा होगा एंड लाइट का भी, लेकिन पानी उनका ही मिल जाएगा आपको। और वहाँ पे रूम में क्या था, अलमारी थी एक जो आपको साथ दी जा रही थी, मतलब कि रूम अच्छा था, फैसिलिटी अच्छी थी। उसमें एक जो खिड़की भी थी जिससे थोड़ी धूप आती थी। सो रूम थोड़ा ठीक था, बड़ा भी था, बट उसका क्या था आठ हज़ार। बट ऐसे खाने पीने का सब आपका लगेगा। ऐसे करके आपका मंथली कितना पड़ जाएगा, आपका पड़ जाएगा बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार तक आपका पड़ जाएगा। फ्रेंड मैक्सिमम मान के चलो आपने महीने के दस हज़ार खर्च कर दिए। यूपीएससी अपना सिलेबस चौबीस महीनों में कंप्लीट कराता है, दस हज़ार तो मैक्सिमम मान के चलो फ्रेंड्स, तो आपके कितने हो गए, दो लाख चालीस हज़ार हो गए। खर्चा आपका दो लाख चालीस हज़ार हो गया। डेढ़ लाख किस फीस वाले तो कितने हो गए, चार लाख। वाओ, चार लाख और यूपीएससी की प्रिपरेशन। मैंने आपको खर्चा बताया है। एंड फ्रेंड्स सेकंड बात, अगर आप अगर आपका कोई वहाँ पे दिल्ली में रहने वाला है कि आपके कोई रिश्तेदार रहते हैं तो आप वहाँ पे रह सकते हो, आपको रूम दे सकते हैं, तो बहुत बढ़िया है। हाँ, क्योंकि खर्चा यूपीएससी की जो कोचिंग है उस उसका आएगा बस दृष्टि का, बाकी किसी का खर्चा नहीं आएगा। तो डेढ़ लाख वो तो दे देंगे, बस आपका कोई रहने वाला होना चाहिए दिल्ली में तो बहुत अच्छा है। नहीं आप ऐसे करो कि चार पाँच स्टूडेंट मिल के जाओ और अपना खर्चा बांट लो आपस में, तो वो भी अच्छा होगा। ऐसे आप अपने खर्चे को कम कर सकते हो। बट एक अकेला स्टूडेंट जाएगा तो समझो लूट गया वो तो। अगर ये आप पे डिपेंड करता है फ्रेंड्स कि आप क्या करना चाहते हो। मेरा मेरा काम था आपको बताना। सो, मैं अब बात करती हूँ अपनी कि मैं वहाँ से कोचिंग नहीं कर रही हूँ, मैं वहाँ पे स्टडी नहीं कर रही हूँ, मैं अपने घर से ही यूपीएससी की प्रिपरेशन करूँगी because मैं एक लड़की हूँ और मैं अपने घर वालों के पैसे नहीं लगवाना चाहती हूँ। वो तो कहने की बात है, लड़के हो लड़की हो, जो सोचता है अपने घर वालों के वो सब ये सब, अब वो सोचता है कि नहीं लगवाना चाहिए पैसा तो नहीं ही लगवाते। बट अगर आप देखो, आप खुद देखो, टीना डाबी है, उन्होंने घर से प्रिपरेशन की थी, उन्होंने टॉप की थी। एंड आप देखो दिव्या तन्ना जो हिंदी मीडियम से इस बार उन्होंने इतनी अच्छी रैंक लेके आई है, और इतना मतलब कि उनके पास तो इतनी फैसिलिटी भी नहीं थी जितनी हमारे पास है। उनके पिता भी नहीं थे, उनकी माँ ही जो मिलता था वही उनका छोटा सा घर, एक छोटे से रूम के अंदर उन्होंने प्रिपरेशन की थी। वो इतना अच्छे नंबर ला सकती है सेल्फ स्टडी से, तो हम क्यों नहीं लेके आ सकते? जैसे कि सृष्टि जैन देशमुख है, वो तो सबकी फेवरेट है, उन्होंने भी सेल्फ स्टडी से की थी, तो क्यों हम क्यों नहीं कर सकते? एंड आप घर से प्रिपरेशन कैसे करें यूपीएससी की जानना चाहते हैं तो अगर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और कमेंट करना कि आपको जानना है घर से यूपीएससी की प्रिपरेशन कैसे करें। खासकर लड़कियां, लड़के तो फिर भी बाहर जा सकते हैं, लड़कियों को इतना जाने की अनुमति भी नहीं है। तो कमेंट ज़रूर कर देना, अगर इस पे ज़्यादा प्यार मिला तो मैं ज़रूर बना दूंगी इस पे वीडियो। मेरा काम आपको खर्चा बताना था, यह आप पे डिपेंड करता है कि अब ये आपको क्या क्या करना है, अगर वहाँ पे कोचिंग करनी है या नहीं। बट मैंने जो नॉलेज ली वहाँ से, जितना खर्चा मैंने आपको बता दिया। Thank you for watching my video.